फ्रेंड्स, petrol पंप में जो petrol या diesel आप अपनी गाड़ी में डलवा रहे हो उसकी क्वालिटी सही है या खराब है, ये आप डेंसिटी रेंज से चेक कर सकते हो। देखो, जो petrol डिस्पेंसर मशीन है वहां पे आपको अमाउंट, वॉल्यूम, रेट, इनके अलावा डेंसिटी भी लिखा हुआ दिखाई देता है। कुछ petrol डिस्पेंसर मशीन में आपको ये 700 लिखा हुआ दिखाई देता है, कुछ में 735, 743, 747 इस तरह के नंबर्स होते हैं। कई बार तो 800 से ज़्यादा का नंबर लिखा हुआ होता है और कई बार जीरो भी लिखा हुआ होता है। बेसिकली मशीन में लिखे हुए डेंसिटी से हमें यह मालूम चलता है कि जिस पर्टिकुलर टाइम पे, जिस वक्त आप petrol या diesel डला रहे हो अपनी गाड़ी में, उसकी क्वालिटी सही है या खराब है। वैसे ministry of petroleum and natural gas ने इसके लिए एक रेंज सेट किया है। petrol के लिए डेंसिटी का रेंज है 720 से लेकर 775 kg पर मीटर क्यूब। अगर आपको मशीन में 720 से 775 के बीच में नंबर दिखाई दे रहा है, यानी कि petrol की क्वालिटी सही है। diesel के लिए ये रेंज है 820 से लेकर 860 kg पर मीटर क्यूब। कई petrol पंप में आपको हमेशा जीरो या हमेशा 700 लिखा हुआ दिखाई देता है। इसका मतलब उन petrol पंप में डेंसिटी को चेक और अपडेट नहीं किया जाता है। इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले।